गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नरेशन, जिसको Direct Indirect Speech भी कहा जाता है, उसका प्रैक्टिस सेट नंबर 4। और हमने अब तक 3 प्रैक्टिस सेट किए हैं नरेशन के, जिनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और जो नरेशन है, आने वाली जो हमारी बोर्ड की परीक्षाएँ हैं 10th और 12th, उनमें ये चैप्टर गिवन है। और जितनी भी आने वाले कंपटीशन के एग्ज़ाम हैं, एसएससी, इस तरह की जो हमारे एग्ज़ाम हैं, उसमें ये जो टॉपिक होता है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की अपनी वीडियो को। फर्स्ट है, Kirti asked me did you see the cricket match on television last night. सबसे पहले आप देखिए जो लास्ट है वो चेंज हो जाता है the previous day, last change into the previous day. और जब हमारी जो आर एस जो रिपोर्टेड स्पीच है, उस रिपोर्टेड स्पीच में यदि हमारा क्वेश्चन मार्क है, प्रश्नवाचक चिन्ह है, और वो डब्ल्यू एच फैमिली से कनेक्ट है, डब्ल्यू एच फैमिली से जैसे व्हेन है, हाउ है, व्हाट है, हु है, इनसे वो क्वेश्चन बनता है, तो आपको आर वी और आर एस को जोड़ने के लिए वही वर्ड यूज करने हैं डब्ल्यू एच फैमिली। यदि हमारा क्वेश्चन वर्ड हेल्पिंग वर्ब से बना हुआ है, is am are was were can could may might will would has have, यदि हमारे स्टार्टिंग में ये है हेल्पिंग वर्ब, इनसे हमारा क्वेश्चन मार्क बनता है, तो हमें इफ़ या वेदर का प्रयोग करना होता है। इफ़ या वेदर। अब देखिए, और डिड ये कौन सी फॉर्म, सेकंड, और second form change into had plus third form. अब आप देखिए had plus third form did see, it means क्या होना चाहिए, हैड सीन। अब देखिए हैड सीन किसके अंदर है, पहले में भी हैड सीन है, दूसरे के अंदर डिड आई सी, ये आपका रॉन्ग है, थर्ड में भी हैड सीन है, सेकंड में भी हैड सी है। अब फिर आपको लास्ट को आपको द प्रीवियस नाइट देखना है, लास्ट को द अर्लियर नाइट भी आप बोल सकते हो। अब थर्ड में लास्ट का लास्ट दिया हुआ है, फोर्थ में भी लास्ट का लास्ट दिया हुआ है, इन्होंने चेंज नहीं किया है। अब हमारा बचा हुआ है पहला, अब देखिए Kirti asked me whether I saw. अब जो हमारा फर्स्ट है उसमें ओनली वर्ब की सेकंड फॉर्म दी गई है, did plus see means had plus verb की थर्ड फॉर्म में जाएगा, तो इसलिए हमारा इसी में है हैड प्लस थर्ड फॉर्म और लास्ट को द अर्लियर नाइट में चेंज किया हुआ है, तो इट मीन्स हमारा जो बी है वो राइट आंसर है। सेकंड है Deva said to Annu Mona will leave me leave for her native place tomorrow. अब आपकी जो हमें क्या करना, सबसे पहले हमें ये देखना है कि हमारा जो सेंटेंस है वो किस टाइप का है। हमारा सेंटेंस एसर्टिव है तो सेट टू को हमने टोल्ड में चेंज करना है और आरवी को आर एस से, ये हमारी आरवी है और दो कोमे के अंदर जो बंद होती है वो आर एस होती है, रिपोर्टेड स्पीच। तो आरवी को आर एस से जोड़ने के लिए हम दैट का प्रयोग करते हैं। फर्स्ट फॉर्म हमेशा चेंज हो जाती है सेकंड में, विल का हमारा वुड हो जाएगा और tomorrow change into the next day. अब देखिए पहले में टुमारो एज इट इज किया हुआ है, हमारा रॉन्ग है। सेकंड है देवा टोल्ड अन्नू, यहाँ तक बिल्कुल ठीक है, said to change into told. अब आरवी को आर एस से कनेक्ट करने के लिए दैट, ये भी ठीक है, लेकिन इन्होंने क्या कर दिया, लेफ्ट दे दिया। यहाँ लेफ्ट नहीं होगा, यहाँ का विल का वुड होगा और मॉडल के बाद फर्स्ट फॉर्म आएगी। थर्ड में है Deva told Annu that Mona third person no change, will का would, tomorrow change into the next day. अब ये भी रॉन्ग है क्योंकि टुमारो को इन्होंने एज इट इज रखा हुआ है। फोर्थ में देखते हैं देवा टोल्ड अन्नू दैट, यहाँ तक ठीक है, दैट भी ठीक है, मोना भी ठीक है, विल का वुड भी किया हुआ है और टुमारो का द नेक्स्ट डे। तो इट मीन्स हमारा जो डी है वो राइट आंसर है। Third is that I said to him inverted comma शुरू why are you working so hard. अब देखिए हमारा क्या है, हमारी जो आर एस है, जो रिपोर्टेड स्पीच है वो क्वेश्चन वर्ड में है। इट मीन्स इफ या वेदर का प्रयोग करेंगे। यदि डब्ल्यू एच से कनेक्ट है तो वही हमारा लिंकर का काम करेगा। फर्क क्या है, सेट टू जाएगा आस्क्ड में अब जो यू है, अब यू ही हिम के अकॉर्डिंग तो यू आपका ही में कन्वर्ट हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, क्वेश्चन मार्क को हटाने के लिए हमें सब्जेक्ट पहले लेके आना है। ये डब्ल्यू एच फैमिली के साथ आप जो भी इस यू, यू किसके अकॉर्डिंग ही हो गया, तो ही को आप डब्ल्यू एच के साथ कनेक्ट कर दो तो वाई ही बन जाएगा और is am are change into आपका वोज वर जाएगा। अब देखो why he was working so hard, तो ऐसा बनना चाहिए आपका sentence, why he was working so hard. पहला देखो I asked him why he was working so hard. अब हमारा पहला ही इसमें राइट हो गया। दूसरे को देखते हैं, I asked him why was, नहीं वोज पहले आप सब्जेक्ट से पहले रखोगे क्वेश्चन वर्ड रहेगा, ये हमारा रॉन्ग है। थर्ड है why had been, no had been का मतलब क्या है, why he was, was, was were change into had been में, is am are change into was were में। अब हैड बीन का तो हमारा मतलब ही नहीं है, अगर यहाँ पे आपका आर के स्थान पे वर होता तो आपका हैड बीन आप यूज करते, वाई ही हैड बीन ये भी हमारा ड्रॉप हो गया है। इतना याद रखो। फर्स्ट आपको देखो कि कौन सा सेंटेंस है, फर्स्ट फॉर्म है तो सेकंड कर दीजिए, सेकंड है तो हैड प्लस थर्ड फॉर्म की कर दीजिए, आपका राइट आंसर हो जाएगा। फोर्थ है he said to her what a cold day. अब देखिए जो व्हाट है ये डब्ल्यू एच फैमिली है, लेकिन अब देखो ये एडजेक्टिव का काम कर रहा है, मीन्स अब ये किसी की विशेषता बता रहा है कि कितना ज़्यादा ठंडा दिन है। इट मीन्स ये हमारा कौन सा है, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में हमने पिछली वीडियो में भी हमने पढ़ा था कि said to change into exclaimed with surprise, exclaimed with sorrow, exclaimed with wonder, exclaimed with joy. अब देखिए कितना ठंडा दिन है तो इट मीन्स थोड़ी दुख की बात है। और आरवी को आरएस से कनेक्ट करने के लिए हम दैट का प्रयोग करते हैं। पहला ऑप्शन है ही टोल्ड हर, टोल्ड तो आएगा ही नहीं क्योंकि एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में सेड टू एक्सक्लेम्ड विद में जाएगा। Second, he exclaimed that it was a cold day, क्योंकि हमारा जो व्हाट है और हाउ से जो स्टार्ट होता है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, उनको हम ड्रॉप करने के लिए वेरी या ग्रेट का प्रयोग करते हैं। वेरी या ग्रे-, ग्रेट का प्रयोग हम ज़रूर करते हैं। सेकंड में और थर्ड में हमारा वेरी और ग्रेट नहीं गिवन है। अब फोर्थ में चलते हैं।
He exclaimed that it was a very cold day. हमारा, क्योंकि इसमें मैंने बताया था एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में एक्सक्लेम में जाएगा और दैट का प्रयोग होगा। हाउ और व्हाट को ड्रॉप करने के लिए हम वेरी या ग्रेट का प्रयोग करते हैं, ये वेरी गिवन है। First form is am are का वॉज वर हो जाएगा, तो इट मीन्स हमारा जो डी सेंटेंस है, जो ऑप्शन है वो राइट है। नेहा सेड इन्वर्टेड कोमा शुरू, I may leave tomorrow, I may leave tomorrow, Neha said that. अब देखिए सैड का सैड ही रहेगा, क्यों? आपका कौन सी हमारी आर एस की उसमें है, ये जो आर एस है, जो हमारी रिपोर्टेड स्पीच है, वो हमारी एस एल टी में है, और एस एल टी में सैड का सैड ही रहता है। यदि सैड टू होता तो ये टोल्ड में कन्वर्ट हो जाता। तो यहाँ पे जो ने, नेहा सैड का सैड रहेगा। अब देखो थर्ड और फोर्थ ये तो हमारा ड्रॉप हो गया है, क्योंकि एक में इन्फॉर्म्ड दिया गया है, एक में आस्क्ड दिया गया है। अब नेहा सेड that I गया फर्स्ट पर्सन सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, आई का हो गया नेहा, नेहा को हम मानेंगे सी, में जाएगा माइट में, टुमारो जाएगा द नेक्स्ट डे। अब देखिए सेकंड में आपका टुमारो का टुमारो दिया गया है, तो यहाँ पे हमारा जो फर्स्ट है फाइव का first, Neha said that she might leave the next day, ये हमारा फर्स्ट राइट है। सिक्स्थ आपकी स्क्रीन के ऊपर अजीत सेड इन्वर्टेड कोमा शुरू, Rita is busy right now. देखो जो नाउ है वो जाता देन में, now change into then में, और is am are change into was were में। Rita third person no change, और एसर्टिव सेंटेंस में आर एस को आर वी से जोड़ने के लिए आप दैट का प्रयोग करोगे। पहले में दैट इन्होंने यूज नहीं किया हुआ है, ये हमारा रॉन्ग है। सेकंड में इनफॉर्म्ड दिया गया है, ये भी हमारा रॉन्ग है। थर्ड में Sita said that had been, नहीं, is am are change into was were में, थर्ड भी हमारा रॉन्ग है। फोर्थ में Ajit informed that Rita is busy, is am are change into देखो देन में। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने, हमने नाउ का तो देन भी देखना है। अब यहाँ पे वैसे आता आपका सेड का सेड, लेकिन इन्फॉर्म्ड कर दिया, चलो ये भी राइट है क्योंकि और तो हमारे पास ऑप्शन है नहीं। नाउ का देन इन्होंने किया हुआ है, इज एम आर का वोज वर इन्होंने किया हुआ है, तो यहाँ पे अगर सेड नहीं है तो इन्फॉर्म भी आप मान सकते हो। तो यहाँ पे हमारा, क्योंकि रिपोर्टेड जो वर्ब होती है उसका टेंस हम चेंज नहीं कर सकते हैं, तो यहाँ पे हमारा बी राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है The teacher said inverted comma शुरू you are suspended. अब देखिए सिंपल है, सिंपल में आप सैड का सैड रहता है, लेकिन पिछला जो ऊपर का जो सेंटेंस था हमने उसके अकॉर्डिंग चलना है। एक्सक्लेम तो होता नहीं कभी भी। अब जो यू है, यू आपको ऑब्जेक्ट के अकॉर्डिंग चेंज करना पड़ेगा। ऑब्जेक्ट क्या माना हुआ है ये हम देखेंगे। Is am are change into was were में जाएगा, तो इज एम आर का वोज वर वाला इसके अंदर देख लीजिए। तो यहाँ पे दोनों पहले में एम है, इसमें टू आया हुआ, इट मीन्स दोनों हमारे रॉन्ग हैं। थर्ड में है the teacher inform me that, me को मैंने माना क्योंकि टीचर मुझे ही कहे, कहेगा I, is am are change into was, I was suspended, ये आएगा। और जो एक्सक्लेम्ड है वो एक्सक्लेम्ड मैंने आपको बताया था हमेशा आपका उस सेंटेंस में आएगा, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस में एक्सक्लेम्ड में आएगा, तो ये भी हमारा रॉन्ग है। तो हमारा जो थर्ड है वो हमारा राइट आंसर है। एट हमारा he said I have been a great mentor. Mentor, अब देखिए ही सेड, उसने कहा, has have change into had में जाएँगे, has have change into only had में जाएगा। अब देखिए सेकंड में देखिए वोज है, ये भी हमारा रॉन्ग है। थर्ड में वोज है, ये भी हमारा रॉन्ग है। अब बचा हुआ है हमारा फर्स्ट और फोर्थ। फर्स्ट में है he said that he, I change into he, बिल्कुल, had been a great mentor. Fourth में है he said that he has, has का मतलब नहीं, has have change into had में, तो हमारा जो पहला ही हमारा सेंटेंस राइट है, ऑप्शन फर्स्ट ही हमारा राइट है। नाइन्थ है Veena said we went for a summer trip. अब हमारा एसर्टिव सेंटेंस है, एसर्टिव सेंटेंस में हमारा सेड का सेड रहेगा। आरवी को कनेक्ट करने के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे, दैट का प्रयोग करेंगे। और जो हमारा वी है वो हमारा फर्स्ट पर्सन के अकॉर्डिंग वीना, यहाँ पे हमारा प्लूरल है, वीना सिंगुलर है, इसको प्लूरल करने के लिए हम इसको दे मानेंगे। वेंट है, सेकंड फॉर्म है, सेकंड हेड गोन में जाएगी। First form change into second, second had plus third form. Went है तो वेंट की थर्ड फॉर्म गोन, गोन से पहले हेड, तो had gone, they had gone. अब ये देखिए टेंथ में है, इसका डी में है, इसमें दैट दिया गया नहीं, ये रॉन्ग है। फर्स्ट में है वेंट का वेंट दिया गया है, ये भी इन्होंने टेंस नहीं किया, ये भी हमारा रॉन्ग है। सेकंड है वर, वर इसमें आएगा ही नहीं, went had plus third form आएगी। बच गया हमारे पास third option, Veena said that they went change to second form had plus third form, ये हैड गोन, तो ये हमारा राइट आंसर है। टेंथ है Rahul said I will manage hereafter. देखो यहाँ पे हेयर है, here change into there, will change into यहाँ पे वुड जाएगा, और आई चेंज इनटू राहुल के अकॉर्डिंग, राहुल को आप मानोगे ही, तो it means Rahul said that he would manage thereafter. अब देखिए Rahul said that he would manage hereafter, no here का देयर होगा, पहला रॉन्ग है। सेकंड है Rahul said that he will, नहीं विल का वुड होगा, हमारा ये भी रॉन्ग है। Third Rahul said that he would manage thereafter, हमारा देखो फोर्थ में विल है, ये भी रॉन्ग है, तो हमारा थर्ड ही राइट आंसर है, राइट ही ऑप्शन है। हमारा जो इलेवेंथ है I am going out tonight Manisha said. अब मनीषा ने कहा, अब मनीषा है, मनीषा तो लड़की है, तो आई को हम सी मानेंगे, is am are change into was were, और tonight change into that night, tonight change into that night. पहले में देखो गिवन है टू नाइट, नहीं इन्होंने चेंज नहीं किया हुआ है, ये भी हमारा रॉन्ग है। Manisha said that I change into she, is am are change into was, going out that night, दूसरा ठीक चल रहा है। थर्ड में देखते हैं मनीषा सेड सी, वो इसमें दैट दिया हुआ नहीं है, ये हमारा रॉन्ग है। फोर्थ में देखो मनीषा सेड that सी, अब विल का मतलब नहीं है, is am are change into was were, तो हमारा जो सेकंड ऑप्शन है ये हमारा राइट है। Manisha said that she is am are change into was were, she was going out that night. हमारा जो ट्वेल्थ है the guard asked who are you, अब क्वेश्चन मार्क है, क्वेश्चन मार्क डब्ल्यू एच से कनेक्ट है, तो it means W H family ही आपका लिंकर का काम करेगी आर वी को आर एस से कनेक्ट करने के लिए। द गार्ड आस्क्ड, हु का हु रहेगा, मी इसमें गिवन नहीं है, मी को आप ड्रॉप कर दीजिए। Who I was, the guard asked who are you, you को हमने माना है हिम, Who are you, you को हम मान लीजिए गार्ड ने उससे कहा, गार्ड ने उससे कहा यू, तो इसमें the guard asked who he was, who he was. Second है द गार्ड आस्क्ड मी, अगर मी हम ये मानते तो यहाँ पे ही कन्वर्ट होता आई में। हमने देखो यहाँ पे मी माना हुआ है इन्होंने, तो यहाँ पे तो क्योंकि यू इसके अकॉर्डिंग मी के अकॉर्डिंग आई होता, तो यहाँ पे आपका आएगा आस का मतलब है ही नहीं, ये हमारा रॉन्ग है। आई भी हमारा रॉन्ग है, हमने पहला माना है तो यहाँ पे हम फर्स्ट मानते हैं। The guard asked who he was. Thirteen है Ravi said the concert has ended yesterday. अब देखिए सिंपल आपका सेंटेंस है, एसर्टिव है, हैज have change into had में कन्वर्ट होगा, इतना ध्यान रखो। हैज और yesterday change into the previous day. अब इसमें यस्टरडे का यस्टरडे ये भी रॉन्ग है, इसमें द डे बिफोर ये भी हमारा रॉन्ग है। र-, अब थर्ड में देखो Ravi said that the concert has have change into had ended, ये हमारा राइट आंसर है। अब इसमें फोर्थ में देखो Ravi said that the concert ended, अब हैड इन्होंने ड्रॉप कर दिया, ये हमारा रॉन्ग है, तो इसका राइट आंसर है third Ravi said that the concert had ended the previous day. She said bring a glass, glass of water please. Please जहाँ भी आया हुआ है प्लीज, और आपका इंपेरेटिव सेंटेंस है तो आपको टू लगाना फर्स्ट फॉर्म के आगे, और सेड टू आपका जो चेंज होगा रिक्वेस्टेड आ जाएगा। कमांड आप कर सकते नहीं प्लीज में, तो कमांड हमारा रॉन्ग है। आस्क्ड आप कर नहीं सकते, ऑर्डर्ड आप दे नहीं सकते, क्योंकि प्लीज रिक्वेस्टेड को ही आपको बताता है। तब हमारा राइट आंसर है सी रिक्वेस्टेड मी, फर्स्ट फॉर्म के आगे टू लगाइए, to bring a glass of water. Fifteen है she he said let us have dinner here. अब देखो लेटस जो वाक्य है वो हम उसमें क्या करते हैं, सेड टू प्रपोज्ड टू में कन्वर्ट हो जाता है, प्रपोज्ड में कन्वर्ट हो जाता है या सेड को सेड रहने दिया जाता है, और लेटस को हम वी शुड या दे शुड में कन्वर्ट करते हैं। हियर जाएगा आपका देयर में, यहाँ पे आपका जो है ही propose that we had dinner, नहीं नहीं ये हमारा रॉन्ग है, क्योंकि लेटस को हम वी शुड में कन्वर्ट करेंगे। ये भी विस्ट वाला भी हमारा रॉन्ग है, डी भी हमारा रॉन्ग है, तो वी शुड में, वी या दे शुड में हमारा सी हमारा यहाँ पे राइट आंसर है।
Sixteen, the salesman said are you interested in the scheme. अब देखिए आपका क्वेश्चन मार्क है, चिन्ह है, और यहाँ पे आपको इफ या वेदर का प्रयोग करना है क्योंकि डब्ल्यू एच से कनेक्ट नहीं है ये। तो if you change into, हम इसको आई मानेंगे, मी मानते हैं तो आई होगा, ही मानते हैं तो ही हो जाएगा। तो is am are change into was were, तो इफ आई वॉज, देखो सेट जाता है आपका आस्क्ड में, किसमें जाएगा, क्वेश्चन जो वर्ड होता है उसमें सेड आस्क्ड में जाता है, इसको ड्रॉप कर दीजिए, इसको ड्रॉप कर दीजिए। आस्क का मतलब क्योंकि रिपोर्टेड जो स्पीच होती है उसका टेंस नहीं बदलता है, सेड पास्ट है तो पास्ट ही रहेगा। ये रहा हमारा, ये राइट आंसर है। जैसे देखो the salesman asked me if I was interested in the scheme. अब सेवनटीन है, she said shut the door. अब देखिए आपका इंपेरेटिव सेंटेंस है, इंपेरेटिव सेंटेंस में आपको क्या लगाना, फर्स्ट फॉर्म के आगे टू लगाना, टू शट द डोर। बस न आपका डब्ल्यू एच फैमिली इफ आएगा न दैट आएगा, इसमें आपका जो कनेक्टिंग वर्ड है वो टू आएगा। वेदर ड्रॉप कर दीजिए, शुड दैट ड्रॉप कर दीजिए, shouted and said she ordered me. अब देखो डबल उसमें हम कनेक्ट करेंगे नहीं, ये आ जाएगा शी ऑर्डर्ड मी, क्योंकि ऑर्डर दिया टू शट द डोर, दरवाजे को बंद करने के लिए। तो यहाँ पे टू आपको यूज करना है इंपेरेटिव सेंटेंस में। एटीन जो है, she said they will be leaving soon. अब सिंपल सेंटेंस है, एसर्टिव है, आप दैट यूज कीजिए। Third person no change, will का आप वुड कीजिए। तो यहाँ पे आर रॉन्ग है, वुड बी, विल का वुड करना है आपको। अब बी इन्होंने ड्रॉप किया हुआ है, इसमें वुड लीव लगाया हुआ है, बी ड्रॉप कर दिया, तो हमारा ये सी राइट आंसर आएगा। She said that they would be leaving soon. आपको विल का वुड करना है, बाकी आपको एज इट इज रखना है। नाइनटीन हमारा है, alas it can't be this bad he said. अब देखिए एलास है, एलास किसको रिप्रेजेंट, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस को करता है। एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस किसमें जाएगा, वो आपका दैट एक्सक्लेम में जाएगा। एलास, एलास रिप्रेजेंट करता है सोरो को, तो ही एक्सक्लेम्ड विद सोरो। आरवी को आर एस से कनेक्ट करने के लिए आप दैट यूज करोगे। क्या करते हो, दैट यूज करते हो।
इट कांट बी, और आपको यूज करना कैन का कुड आपको करना है। इट सब्जेक्ट है, अब ये हमारा देखो ड्रॉप हो रहा है, इन्होंने सब्जेक्ट दिया गया नहीं है। अब दूसरे में चलते हैं कि दिस आपका जाएगा दैट में, ही ग्रीव्ड, चलो इन्होंने ग्रीव किया हुआ है, दुख की बात है, इन्होंने एक्सक्लेम को नहीं किया, इसको देखते हैं यहाँ तक ठीक है। दैट इट ये भी ठीक है। आपका जो कैन का इन्होंने क्या किया हुआ है, कुड हो गया, ये भी राइट है, कुडंट हो गया, बी भी ठीक है। दिस का इन्होंने दैट किया हुआ है, ये हमारा जो है बी वो हमारा राइट आंसर है। अब सी में देखिए he said that it was, ये हमारा बिल्कुल ही रॉन्ग है। फोर्थ में देखिए with sorrow that that was, no ये रॉन्ग है। हमारा जो बी है grieved that it could be, ये हमारा राइट है। लास्ट है आज हमारा जो the teacher said the wind is a renewable energy source. अब देखिए क्या है, ये सच्चाई है। जब कोई हमारी आर एस में रिपोर्टेड स्पीच में कोई साइंटिफिक फैक्ट है, कोई सेइंग है, कहावत है, या कोई प्रोवर्ब है, या किसी की हैबिट है, या यूनिवर्सल ट्रूथ है, तो अंदर का टेंस नहीं बदलता है। The teacher said that the wind was a renewable energy, एक हिसाब से तो वैसे ठीक है, जयमार हमने वोजवर में चेंज करना है, लेकिन ये क्या है, हम इसको सच मानेंगे क्योंकि हवा है वो एनर्जी का सोर्स है, तो ये हमारा, क्योंकि इन्होंने वाज किया हुआ है, अब यहाँ पे टेंस आपका चेंज नहीं होगा, ये हमारा रॉन्ग है। सेकंड में the teacher said that the wind is a renewable, ये हमारा ठीक है क्योंकि हमारी क्या है, ये सच्चाई है, यूनिवर्सल ट्रूथ है, तो इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते हैं, हमारा टेंस नहीं बदलेगा, तो ये हमारा जो बी है वो हमारा राइट आंसर है। द टीचर टोल्ड, इन्होंने ऑब्जेक्ट दिया गया नहीं है, told that the wind is a renewable energy source, the teacher tells, ये भी हमारा रॉन्ग है, ये भी हमारा रॉन्ग है, हमारा जो बी हमारा है वो राइट आंसर है। डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि आज आपका जो कंसेप्ट है, जो हमारा नरेशन से रिलेटेड है, वो आपको अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। इसकी जो थ्री वीडियोज़ हैं, आज हमने फोर्थ एक्सरसाइज को डिस्कस किया है। जो पहली तीन एक्सरसाइज हैं वो हमने अपनी पिछली वीडियो में डिस्कस की हुई थी, उनका लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए, जय हिंद, जय Bharat, have a nice day, thank you very much.